तो क्या हाल चाल, सत श्री अकाल, मैं हूं neon man एंड गाइस आज हम लोग बात करने वाले हैं flying beast and ritu rathee के बारे में। तो Flying Beast अपने एंड ritu rathee के डिवोर्स वाले रूमर्स Controversy को लेकर एक Final Reply दिए। जी हां गाइस, आज वो अपने चैनल में एक वीडियो अपलोड किए, was it really a PR stunt और समथिंग एल्स, जहां पर वो ये पूरे सिचुएशन को एड्रेस किया एंड वो बहुत सारे चीजों के बारे में बात किए। फर्स्ट ऑफ ऑल वो ये चीज को कंप्लीटली क्लैरिफाई कर दिए कि ये PR stunt बिल्कुल भी नहीं था। वो बताए कि कैसे ritu rathee जब प्रेमानंद जी महाराज के पास गई थी, उन्होंने रिक्वेस्ट भी किया था कि उनका आइडेंटिटी एनोनिमस रहना चाहिए एंड ऐसा हुआ भी था। बाकी सब लोगों के क्वेरीज के टाइम उनका नाम वगैरह बताया जाता है, उनके तरफ कैमरा किया जाता है, बट जब ritu rathee का टर्न आया था तब उनके तरफ कैमरा फेस नहीं किया गया था एंड उनका नाम भी रिवील नहीं किया गया था। It's just that कि दूसरे शॉट में गलती से ये दिख गया था एंड ये बात बाहर आ गई। सेकेंडली, Flying Beast ये एलिगेशंस लगाए कि उनके खिलाफ एक लॉबी नेगेटिव पीआर करवा रहे थे। उन्होंने ट्वीट्स वगैरह दिखाए कि कैसे ब्लू टिक अकाउंट्स के तरफ से सेम फॉर्मेट के ट्वीट्स करवाए गए थे उनके इमेज को खराब करने के लिए। पहले उनको एज ए चीटर पोर्ट्रे किया गया एंड जब ये चीज फेल हो गया तब PR stunt के एलिगेशंस लगाने लगे थ्रू ऐसे एंड मीम मार्केटिंग के थ्रू। Not only this, वो Fake News को भी स्लैम किए। बेसिकली एक मेन स्ट्रीम मीडिया है news 18, उन्होंने एक एनोनिमस रेडिट पोस्ट को एज अ news कवर कर दिया था जो कि कंप्लीटली मेड अप था एंड it was false. तो उन्होंने इसको बहुत ज्यादा क्रिटिसाइज किया। And not only this controversy, वो अपने प्रीवियस कंट्रोवर्सीज को भी एड्रेस किए, स्पेशली वो हवन वाला Controversy जहां पर dhruv rathee उनके खिलाफ ट्वीट किए थे। यस, वो अपने तरफ से क्लियर रिप्लाई दिया dhruv rathee को। एक छोटा सा क्लिप मैं आपको प्ले करके दिखा देता हूं। For the full video link is in the description.
There is a certain group that attacks me every time, that wants to attack my credibility, क्योंकि उनको शायद ये सहन नहीं हो पाता कि एक सेंसिबल बंदा, एजुकेटेड बंदा, वो अपने कल्चर और धर्म के लिए हमेशा स्टैंड लेता है। एक ट्विटर यूजर ने कहा कि केमिस्ट्री के शायद फंडामेंटल लॉज ये नहीं जानते, क्योंकि कंबशन में जो C O X, N O X, S O X gases निकलती हैं वो उनको शायद पता नहीं है। देखिए, उनकी गलती बिल्कुल नहीं है, क्योंकि स्कूलों में और कॉलेजों में जो कंबशन और केमिस्ट्री पढ़ाया जाता है वहाँ बिल्कुल वही पढ़ाया जाता है कि वो बोल रहे हैं। लेकिन आपको बता दूँ, अभी हज़ारों रिसर्च ऐसी हो चुकी है हवन और अग्निहोत्र के ऊपर, जिसमें से कि एक रिसर्च आपको बताता हूँ जो कि central pollution control board Delhi के अंडर हुई थी। वहाँ पाया गया था कि हवन करने से माइक्रोब्स इन द एयर कम होते हैं, S O X, N O X कम होती है, वाटर प्यूरिफिकेशन में काम आता है। क्योंकि पहले दिन there was reduction of 47% in N O two, 60% on the next day. In case of S O two reduction was 86% on the day of the experiment, almost 100% on the next day. Graph भी देखेंगे, उन्होंने प्लॉट किए थे कि यज्ञ के पहले और यज्ञ के बाद NO2 और SO2 और SPM के लेवल्स क्या थे।
तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले एक बहुत ही क्रेजी अनएक्सपेक्टेड स्टोरी के बारे में। तो गाइस, नॉर्मली जब आप लोग का बर्थडे होता है तो आप लोग क्या करते हैं भाई? मोस्टली तो हम लोग अपने फैमिली एंड दोस्तों को पार्टी वगैरह ही देते हैं, लेकिन इस कंपनी के फाउंडर ने कुछ अलग ही सोचा। बेसिकली Astrotalk करके एक कंपनी है, वो अपना 7 इयर्स कंप्लीट किए तो उनको सेलिब्रेट करना था। तो अपना बर्थडे सेलिब्रेट करने के लिए इनके फाउंडर को लगा कि कुछ बड़ा करना चाहिए एंड उन्होंने एग्जैक्टली ऐसा ही किया। वो लिटरली अपने पूरे ऐप को फ्री ही कर दिए। एग्जैक्टली, मुझे भी पहले यकीन नहीं हुआ था, बट जब मैंने ऐप ओपन करके चेक किया तो मैंने देखा इन्होंने सारे यूजर्स के लिए एस्ट्रोलॉजर्स के साथ चैट फ्री कर दिया है। तो गाइस जल्दी जाओ और आप भी इसका फायदा उठा लो, पता नहीं कब तक चालू रहेगा ये। जो पूछना है आप पूछ सकते हो यार, कब शादी होगी, किससे होगी एंड all your questions. मैंने तो अपने लाइफ से रिलेटेड जो भी डाउट्स थे, जैसे कि काम को लेकर या फिर पर्सनल लाइफ, सब पूछ डाला। एनीवेज चलिए अब आगे बढ़ते हैं, हम लोग बात करने वाले हैं CarryMinati and round2hell के बारे में। तो क्या CarryMinati and round2hell का एक ह्यूज कोलैब आने वाला है? वेल गाइस, लास्ट वीडियो में मैंने आप लोगों को बताया था कि CarryMinati अपना बिगेस्ट प्रोजेक्ट को अनाउंस किए थे कि नेक्स्ट जो उनका वीडियो आने वाला है it will be the biggest video of his life. अब ऑफ कोर्स अगर कोई यूट्यूबर की तरफ से इतना बड़ा अनाउंसमेंट आता है तो स्पेकुलेशंस भी स्टार्ट हो जाते हैं एंड एक स्पेकुलेशन बहुत वायरल जा रहा है, that is round2hell के साथ उनका कोलैब होने वाला है। बहुत सारे फैन पेजेस एंड ऑल इसके ऊपर रील बना रहे हैं एंड मेनली इसके पीछे ये रीजन है कि कुछ टाइम पहले round2hell के मेंबर नाजिम अपने स्टोरी में एक वैनिटी वैन का फोटो पोस्ट किए थे जहां पर उनका नाम तो लिखा था round2hell, बट अगर आप इसको जूम करके ध्यान से देखोगे तो साइड में CarryMinati प्रोडक्शंस का लोगो लगा हुआ है। तो क्या इन लोगों का कुछ कोलैब वगैरह आने वाला है? लेट्स सी, फ्यूचर में हम लोग को पता चल ही जाएगा। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं, हम लोग बात करने वाले हैं fukra insaan के बारे में। तो क्या fukra insaan ने बिग बॉस को एक्सपोज कर दिया? जी हाँ गाइस, आप लोगों को तो पता ही होगा कि बिग बॉस कंटेस्टेंट्स को बिग बॉस हाउस में जाने के पैसे मिलते हैं, बट क्या कुछ कंटेस्टेंट्स बिग बॉस हाउस के अंदर जाने के लिए भी पैसे देते हैं मेकर्स को? वेल fukra insaan इस चीज के बारे में बात की अपने लेटेस्ट रिएक्शन वीडियो में, आप खुद सुन लीजिए।
जेन्युइन बता रहा हूँ, गुणरत्न भाई सबसे एंटरटेनिंग बंदे थे इस घर के। अब तो इनको एविक्ट कर दिया क्योंकि कोई केस के चलते हुए निकाल दिया, बट जबकि मुझे ऐसा लगता है कि गुणरत्न भाई जो है वो पैसे लेके आए होंगे बिग बॉस में, ऐसा I feel है। देखो कुछ भी हो सकता है, मुझे ऐसा लगता है इन्होंने पैसे दिए होंगे और इनका कॉन्ट्रैक्ट होगा कि दो हफ्ते या एक हफ्ते में रहूंगा, और जैसे सात आठ दिन हुए इट विल बी लाइक चलो भाई तुम्हारा कॉन्ट्रैक्ट हो गया, जितनी तुम्हें फेम चाहिए था मिल गया, तुमने जितने पैसे दिए थे मिल गया, अब बाहर जाओ, अगर तुम्हारा अच्छा लोगों को पसंद आ रहा है वापसी पैसे तो वापसी अंदर लाओ। बिग बॉस भी तो पैसा कमाएगा ना, बिग बॉस को भी तो पेट पालना है। बहुत झोले हैं भाई, बहुत झोले हैं, तुम कहीं समझ रहे हो कि प्रॉपर सिलेक्शन हो रही है। हमारे सीजन में बहुत लोग पहुंचे थे अप्रोच से।
तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं, हम लोग बात करने वाले हैं actor Jasmeet versus yo yo honey Singh fans के बारे में। तो गाइस एक्टर जसमीत को इस वजह से honey singh फैंस को अपोलोजाइज करना पड़ा। बेसिकली आप इनको जानते होंगे, अभी एमटीवी हसल सीजन फोर अनाउंस हुआ है, वहां पर वो एंकर बने हुए हैं। तो वाइल एंकरिंग जब वो रफ्तार को इंट्रोड्यूस कर रहे थे, वो honey singh को भी थोड़ा सा पोक करते हुए एक जोक पास किए थे। उन्होंने बोला था रफ्तार भाई दो सीजन के बाद वापस आए हैं। रफ्तार भाई को देख के इतनी होप मिल रही है, लग रहा है कि इंडस्ट्री में कुछ लोगों का तो कमबैक हो रहा है, जिसको सुनकर रफ्तार भी हंसते हैं। Now if you don't know, ये जो कमबैक वाला सेंटेंस है बादशाह बोले थे अपने गाना में, जहां पर वो सबलिमिनली honey singh को डिस किए थे बाय सेइंग कि कुछ लोगों का कमबैक ही नहीं हो रहा, तो उसी पर जसमीत जो क्रैक किए थे। ऑफ कोर्स कुछ honey singh फैंस को ये चीज अच्छा नहीं लगा, कमेंट सेक्शन के थ्रू आप लोग को समझ आ ही रहा होगा। एंड इस चीज के बारे में बात करते हुए जसमीत फिर अपने इंस्टाग्राम में ये रील अपलोड किए।
गाइस, मेरी हसल सीजन फोर की एक रील बाहर आई है और सारे फैंस ने मुझे खुले गले से गालियां देनी शुरू कर दी हैं। आई I mean mean, मुझे फील होने लगा है I am never gonna be a millionaire. देखो यार, मैं भी पाजी के गाने सुन के बड़ा हुआ हूं, कोई डिसरिस्पेक्ट नहीं है, बल्कि मैं हाथ जोड़ के आज सारे फैन से कहता हूं, यारो मुझे मुआफ करो, मैं नशे में था जो मैंने वो जोक लिखा।
सात बजे एपिसोड आ रहा है, उसमें और भी बहुत अच्छी अच्छी चीजें हैं। प्लीज मुझे वॉल्यूम वन गाना डेडिकेट करना बंद करो।
तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले रैपर Divine के बारे में। तो क्या रैपर Divine ने फ्रॉड कर दिया? उनके ऊपर बहुत बड़े एलिगेशंस लगे हैं। जहां गाइस कुछ रिपोर्ट्स के हिसाब से बताया जा रहा है कि एलिजेडली Divine ने एक फ्रॉड किया। It is being claimed कि इंदौर में उनका एक शो होने वाला था जिसके लिए चार हजार से भी ज्यादा फैंस आ गए थे, बट एलिजेडली Divine वहां पर नहीं आए एंड वो अपने फैंस को धोखा दे दिए। कुछ शो वगैरह हुआ नहीं। इनफैक्ट जिन्होंने ये इवेंट को ऑर्गेनाइज किया था वो ऑर्गेनाइजर्स भी एलिगेशंस लगाए कि Divine एडवांस में पैसा ले लिए थे फिर भी नहीं आए कॉन्सर्ट में, एंड इसीलिए बताया जा रहा है अभी Divine के खिलाफ धोखाधड़ी का मामला दर्ज किया गया है। एनीवेज चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले हैं रिचेस्ट इंडियन एक्ट्रेस के बारे में। तो गाइस आप लोग बिलीव नहीं करोगे कि इंडिया की रिचेस्ट एक्ट्रेस कौन है। वेल एक्ट्रेस सुनते ही आप लोग के मन में कुछ बड़े बड़े नाम आ रहे होंगे जैसे कि दीपिका पादुकोण, आलिया भट्ट और some other people, but according to a report top five richest actresses ये हैं। नंबर फाइव में दीपिका पादुकोण, नंबर फोर में आलिया भट्ट, नंबर थ्री में प्रियंका चोपड़ा, नंबर टू में ऐश्वर्या राय एंड नंबर वन में जूही चावला। अपेरेंटली जूही चावला का नेटवर्थ 4600 करोड़ है एंड ऑफ कोर्स उनका main source of income acting line से नहीं है। वो बहुत सारे क्रिकेटिंग टीम्स को को ओन करती है, स्पेशली केकेआर। उनके नाम पे बहुत सारे रियल एस्टेट्स है, बहुत सारे इन्वेस्टमेंट्स है एंड ऑल्सो उनके हस्बैंड भी एक बहुत बड़े बिजनेसमैन है। तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले हैं elon musk के बारे में। तो world's richest person Elon Musk बोले कि कॉलेज का education is overrated. Yes guys, उनका ये बड़ा स्टेटमेंट काफी ज्यादा वायरल जा रहा है। बेसिकली एक इवेंट के दौरान वो बोले कि I think college का एजुकेशन is somewhat overweighted. बहुत सारे लोग चार साल कॉलेज में स्पेंड करते हैं जिसके वजह से they accumulate a lot of student loans and often college से निकलने के बाद उनको इतना यूजफुल स्किल्स नहीं मिलता है जिससे कि उनको फायदा हो। मेरा रिस्पेक्ट उन लोगों के लिए बहुत ज्यादा है जो कि अपने हाथों से काम करते हैं ग्राउंड में। We need electricians, plumbers, carpenters. That's much more important than having incremental political science majors. And I think हम लोग को ये आइडिया अब ड्रॉप कर देना चाहिए कि in order to be successful आपके पास एक चार साल का कॉलेज डिग्री होना चाहिए। अब ये स्टेटमेंट तो वो दिए ही, बट इसको फिर से रीशेयर करते हुए एंड डबल डाउन करते हुए वो ट्वीट किए कॉलेज is overrated. भाई साहब बहुत ही बड़ा स्टेटमेंट है ये। आपका ओपिनियन क्या है इस चीज को लेकर मेरे को कमेंट्स में जरूर बताना। तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले एक फेक कॉप के वायरल वीडियो के बारे में जिनको अरेस्ट कर लिया गया। जहां गाइस बेसिकली एक पर्सन का वीडियो वायरल जा रहा था जहां पर वो एज अ फेक कॉप खुद को प्रेजेंट कर रहे थे टू अ वुमेन जो कि ई सिगरेट स्मोक कर रही थी एंड वो बोल रहे थे पचास हजार रुपया फाइन भरो नहीं तो मैं आपको पुलिस स्टेशन ले जाऊंगा एंड आपके साथ ये वो हो जाएगा। ना वो वुमेन बहुत ही स्मार्ट वर्क की, वो वीडियो रिकॉर्ड करना स्टार्ट कर दिया एंड उनको ये पता था कि अगर उनको पुलिस स्टेशन ले भी जाना है और ये रियल कॉप है तो फीमेल कांस्टेबल को उन्हें लाना होगा एंड वहां पर फीमेल कांस्टेबल प्रेजेंट नहीं थी। तो जैसे ये वीडियो वायरल गया, मुंबई पुलिस ट्रैक डाउन किए, तीन लोग अरेस्ट हुए इस मामले को लेकर and further legal action has been taken against them. तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं, हम लोग बात करने वाले एक reel shoot gone horribly wrong के बारे में। तो गाइस एक काफी यंग लड़के के साथ बहुत ही अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट हुआ जब वो एक रील शूट कर रहे थे। बेसिकली एक बिल्डिंग के थर्ड फ्लोर में वो स्लो मोशन वॉक करते हुए अपने फ्रेंड से रील शूट करवा रहे थे, बट वीडियो करते करते वो रेलिंग को ओपन कर दिए ऑन द फ्लोर जो कि प्रोटेक्शन के लिए था, एंड उसको खोलते ही वो थर्ड फ्लोर से नीचे गिर गए एंड ही कुडंट सर्वाइव। तो चलिए अब कुछ अचीवमेंट्स के बारे में बात करते हैं। तो first of all SB fit ने कंप्लीट कर चुके हैं हंड्रेड के सब्सक्राइबर्स एंड बीबी की वाइंस प्रोडक्शंस ने कंप्लीट कर चुके हैं one million subscribers. So many many congratulations to both of them. तो चलिए अब एक इंटरनेशनल स्टोरी के बारे में बात करते हैं। हम लोग बात करने वाले speed के बारे में। तो speed इतने टाइम से लाइव स्ट्रीम्स क्यों नहीं कर रहे, वो इतने इनएक्टिव क्यों है, इस चीज के बारे में वो बात की है। यस गाइस, वो अपने फैंस को इन्फॉर्म किए कि वो कुछ बहुत बड़े चीजों के ऊपर काम कर रहे हैं, बहुत सारे मीटिंग्स वगैरह उनका हो रहा है। आप खुद सुन लीजिए उन्होंने क्या कहा।
All right, all jokes aside, y'all probably wonder why I haven't been streaming, but it's because I've been working on stuff. I've been working on a lot of stuff. Um, you know, I've been meeting with, you know, I've been doing having a lot of meetings, you know, so, you know, and it's all gonna make sense. But let y'all know I do love y'all. I'll be back very, very soon.
तो या तो चलो दोस्तों आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो लाइक कर देना, चैनल को भी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब भी कर लेना। न्यूज सबमिशन का लिंक डिस्क्रिप्शन में, वहां से जाके आप कुछ न्यूज भेजोगे तो आपको क्रेडिट्स भी मिल सकता है मेरे डिस्क्रिप्शन में। तो ऐसे सपोर्ट करते रहना, मिलते नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.